असलामनेकुम दोस्तों आज हम Numerical of Chemical Equilibrium की एक और एक्जाम्पल समदने जा रहे हैं जिसमें Syntex Book Bot के Question No.6 कॉम सॉल करने जा रहे हैं इस सवाल में हमसे पुशे जा रहा है A quantity of PCL5 was heated in a 12 BM cube vessel at 250 degree centigrade जिसकी equation हमें दी गई है PCL5 equal to PCL3 plus CL2 At equilibrium the vessel contain 0.21 mol PCL5 0.32 mol PCL3 and 0.32 mol CL2 Compute the equilibrium constant इस सवाल में कहा जा रहा है कि हमारे पाफ 12 BM cube का एक vessel है जिसमें हम PCL5 को जब heat up करते हैं तो वो convert हो जाता है PCL3 में और CL2 में और कहा जा रहा है कि equilibrium पर vessels में 0.21 mol PCL5 बचता है और 0.32 mol PCL3 बनता है और 0.32 mol CL2 बनता है और इस सवाल में पूछे जा रहा है कि आप equilibrium constant मालूल करके बता है जिससे पहले हमने यहाँ data में equation लिखी PCL5 जो के heat up होने पर किस में convert हुआ PCL3 और CL2 है और equilibrium पर बताय जा रहा है कि हमारे पास जो remaining दे जाता है PCL5 वो 0.21 mol होता है PCL3 जो है वो 0.32 mol और CL2 भी 0.32 mol और यहां हमें volume दिया गया है 12 यहाँ सा concentration के लिए 12 हम इसके नीशे लिखेंगे तो यह हमारे पास equilibrium पर इन सब की concentration आ गई है अब required में हमसे बुशर जा रहा है कि आप equilibrium constant मालूल करके बताए means केसी बुशर जा रहा है अब इसके लिए हमें केसी equation बनाना न चाहिए केसी equation में मालूम है कि हम हमेशा product की concentration को numerator में रखते हैं तो हमने PCL3 और CL2 को numerator में रखा है और denominator में हम PCL5 को रखने जा रहे हैं अब इन तीनों की concentration हमें मालूम है 0.32 upon 12 और 0.32 upon 12 हो जाता है इसी तरीके से PCL5 हमारे पास है 0.21 upon 12 जब हम 0.32 को हम 12 से divide करते हैं तो हमारे पास यह value आ जाती है 0.0267 इसी तरीके से यहां पर भी 0.0267 आ जाएगा और जब हम 0.21 को 12 से divide करते हैं तो हमारे पास value आ जाती है 0.0175 और जब हम तीनों को solve करते हैं तो हमारे पास केसी की value आती है 0.04 और यह हमारे इस numerical का answer है अगर आपको हमारे यह lecture समझ में आया है तो आप हमारे इस channel को subscribe कर सकते हो जो के sinboard teaching के नाम से है thank you very much